स्वागत है स्टुडेंट्स यहां पर question दिया हुए कि एक proton है और एक electron है अब equal speeds ठीक है तो speed of proton is equal to speed of electron यह question में given है find the ratio of d-brogly wavelengths associated with them तो दीक है d-brogly wavelengths जो होता है उसका formula यहां पर पता होना चाहिए ठीक है तब जाकर कि यह question आप बहुत easily बना लेते तो दीक हो d-brogly wavelength जो होगा वो होता है lambda equals to h upon mass into velocity speed ठीक है तो यह formula हम लोग यहां लगाएंगे तो जैसे हम लोग अगर suppose करे लिखा जाए किसके लिए तो हम लोग अगर यहां पर लिखते हैं proton के लिए तो d-brogly wavelength of proton is equal to h तो constant होता है न length constant इसका value change नहीं करेगा mass of proton लिखना पड़ेगा और velocity of proton ठीक है तो यह बन जागा हमारा equation 1 same उसी तरह से अगर हमें d-brogly wavelength of electron यहां पर निकालना है ठीक है तो वो आ जागा h upon mass of electron into velocity of electron यह दो equation बन रहा है और question में हमें कहा था कि ratio बताना इसका तो ratio के लिए हम क्या करेंगे इनको divide कर देंगे तो wavelength of proton by wavelength of electron equals to h upon उसका value रख दो फिर divide में इसका value रख दो है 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 कड़िया भी same था कड़िया यह बचा mass of electron by mass of proton अब mass of electron भई तुम्हें पता होना चाहिए कि mass of electron होता है 9.1 into 10 to the power minus 31 kg और mass of proton होता है 1.67 into 10 to the power minus 27 kg अब इसको करना पड़ेगा तुम्हें solve तो देखो कैसे करेंगे तो delta lambda p by lambda equals to सबसे पहले क्या करो कि 9.1 जो है उसको तुम decimal को वहां से हटा दो decimal हटा तो नीचे 10 आ गया यहां से decimal हटा तो उपर आ गया दो 0 था दो decimal था एक 0 कटेगा वैसे भी उपर आ रहा है 910 और नीचे आ रहा है 167 तो तुम्हारा सबसे पहला काम रहेगा कि 910 को 167 से माइनस 27 उपर जाएगा तो प्लस 27 बन जाएगा माइनस 31 प्लस 27 क्या बचा 10 तो दी पावर माइनस 4 बचा तो यह हमारा रेशियो आ गया तुम चाहो तो ऐसे लिख करके अंसर बता दो कि हाँ यह मेरा अंसर है अगर तुम्हें फ्रैक्शन में लिखना है तो फ्रैक्शन मे यही रहने दो वह 10 to the power 4 को ठीक है अब क्या करो कि आप काटना चालो करो ठीक है कि उपर में 910 है और नीचे में 167 0000 तुम क्या करो कि 167 0000 को डिवाइड करो 910 से यह तुम्हारा अगर देखा जाए तो आपका 1670 अगर लेते हैं एक बार में जाएगा ठीक है 910 बचेगा ठ ठीक है तो 1670 में से 910 चला गया तो 760 बचा एक 0 और उतार लिया वहाँ से यहाँ से 7600 अब 8 बदेखते हैं 7280 ठीक है तो 7600-72800 करेंगे तो 320 यहाँ आएगा फिर एक 0 उपर से और उतार लेंगे इसको तो 32 हो गया तीन बदेखते है 2700 क्याश्पास कुछ आएगा तो 2730 ठीक है 2730 आ गया और उसको घटाएंगा 3200 से 470 हो गया फिर एक 0 यहां से लास्ट होला आएगा ठीक है तो पहले 8 एक के बाद 8 8 के बाद 3 अब देखते हैं चार बार में तो 910 इन्टु 4 यह 3600 आएगा 40 आएगा तो यह तुम्हारा ऐसे भी लिख सकते हो 1 by 1834 करके ठीक है यह भी लिख सकते हो 1834 1835 1836 इसी क्या सपास होगा तो यह तुम्हारा तरीका पूरा बताया मैंने अगर तुम्हें पसंद आया तो एक बार लाइक शेर सब्सक्राइब कमें जरू करना थेंक यू सो मुच पूर वच्छिन